नमस्कार, मैं हूं सुरभि सिंह और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Next9Life। जी हां, तो sushant singh rajput के वकील vikas singh मुंबई पहुंचे हैं। sushant singh rajput के केस में जो rhea chakraborty ने उनकी बहन प्रियंका सिंह पर गंभीर आरोप लगाए थे कि उन्होंने रिया को गलत तरीके से छुआ है, इस केस की हियरिंग को लेकर अभी vikas singh मुंबई पहुंचे हुए हैं। ये पहली बार हुआ है जब vikas singh मुंबई पहुंचे हैं। आपको बता दें कि sushant singh rajput के केस में vikas singh ने कई सारे बयान दिए हैं। vikas singh ने यह साफ कहा था कि रिया सुशांत का इस्तेमाल कर रही थी, वो उनके पैसों का इस्तेमाल कर रही थी। रिया ऊपर पार्टी करती थी और सुशांत सोते रहते थे। इस बात का खुलासा खुद vikas singh ने किया है। जी हाँ, रिया ने कहा था कि sushant singh rajput डिप्रेशन में थे, sushant singh rajput हमेशा सोते रहते थे। जिसके बाद vikas singh ने इस बात को खारिज करते हुए कहा है कि सुशांत डिप्रेशन में नहीं थे, वो अपने परिवार के काफ़ी क्लोज थे, अपने बहनों को बहुत मानते थे। तो कोई उनकी बहन को लेकर इतनी खराब बातें कैसे कर सकता है? इस बात को लेकर परिवार ने भी काफ़ी कुछ कहा था। परिवार ने रिया के ऊपर काफ़ी सारे आरोप लगाए थे कि रिया ही थी जो सुशांत का इस्तेमाल करती थी, सुशांत के पैसों का इस्तेमाल करती थी। कई सारे ट्रांजैक्शंस जो थे वो सुशांत के अकाउंट से रिया के अकाउंट में किए गए थे, जिसके बाद रिया को गिरफ्तार भी किया गया था। आप सबको पता है कि एनसीबी ने रिया को गिरफ्तार किया था, लेकिन कुछ समय बाद रिया बाहर आ गई और अब रिया फिर से घर तलाश रही हैं। और अभी खबरें भी आ रही हैं कि रिया जल्द ही, अ, सिनेमा में वापसी कर सकती हैं। 2021 में मार्च में उनकी एक फिल्म आ रही है जिनका नाम है चेहरे, और इस फिल्म में उनके साथ अमिताभ बच्चन और इमरान हाशमी दिखने वाले हैं। तो 2021 में बॉलीवुड में फिर से वापसी कर रही हैं रिया। तो रिया ने अब तक जो भी किया, आज तक रिया को अरेस्ट किया गया, इन सब के पीछे कौन था? सुशांत को अब तक इंसाफ नहीं मिल पाया है। इन 6 महीनों में सुशांत के फैंस, सुशांत का परिवार, हर कोई सुशांत को इंसाफ दिलाने की मांग कर रहा है, लेकिन कहीं भी कुछ भी सामने नहीं आ पाया है। कई सारे सबूत हाथ लगे हैं, लेकिन गुनहगार अब भी सामने नहीं है। तो कहाँ कमी आ रही है? ऐसा क्या हो गया जो अब तक कुछ भी सामने नहीं आ पाया है? ये केस धीरे-धीरे बंद होता जा रहा है। इन सब के बारे में आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।